ओम शांति। 23 March 2024। आज की मुरली है निरहंकारी और निष्काम बन जाना बाबा की तरह। तो बाबा अपना निरहंकारी पना बता रहे हैं और हमें हमारी तकदीर ऊंची बनने की विद्या दे रहे हैं। साथ ही हमारी मूल स्मृतियों को जगा रहे हैं। भक्ति मार्ग और ज्ञान मार्ग का भेद बता रहे हैं और प्रकृति जीत बनने की विधि सिखा रहे हैं। बाबा की इन शिक्षाओं को जीवन में उतारना है तो जीवन ऐसा हो जाए जो अहो आनंद आ जाए। परंतु इन महावाक्यों को ठीक समझ पाएं तो उसके लिए हम पहले अपनी स्मृतियों को जगाते हैं कि सुनाने वाला कौन है। स्वयं भगवान निराकार ज्योति बिंदु शिव बाबा, ब्रह्मलोक निवासी, कलयुग के इस अंतिम समय संगम युग पर स्वयं अवतरित हुए हैं प्रजापिता ब्रह्मा के मस्तक पर और आकर के हमें जगा रहे हैं। हम कौन हैं, कहाँ से आए, कहाँ जाना है, वो सारी विद्या दे रहे हैं। मैं अभी अंतर्दृष्टि से अपने को मधुबन के हिस्ट्री हॉल में देखती हूँ। ब्रह्मा बाबा में अवतरित शिव बाबा, दिव्य प्रकाश फैला है चारों ओर और ब्रह्मा मुख से शिववाणी उच्चारण हो रही है। आज शिव बाबा बोले, मीठे बच्चे, जैसे बाप और दादा दोनों ही निरहंकारी हैं, निष्काम सेवा करते, अपने लिए कोई लोभ नहीं, ऐसे तुम बच्चे भी बाप समान बनो। बाबा का प्रकाश अपने ऊपर उतरता फील हो रहा है तो दिल से निकलता है, जी बाबा, जैसे आप निरहंकारी हैं, सब कामनाओं से मुक्त हैं, ऐसे मुझे भी बनना है।
फिर प्यारे बाबा हमें आज ऊंची तकदीर बनाने का राज समझा रहे हैं कि बच्चे घर में रहते सब कुछ संभालते, सदा बुद्धि से यही समझो कि ये सब कुछ शिव बाबा का है। ट्रस्टी होकर रहो तो तकदीर ऊंची बन जाएगी, यानी मेरा कुछ नहीं, अमानत है। परंतु इसमें सच्चाई बहुत चाहिए, पूरा निश्चय हो तो जैसे यज्ञ से पालना होती रहेगी, ऐसे लगेगा जैसे यज्ञ निवासी डायरेक्ट बाबा से पालना लेते हैं, तो घर में रहते भी हम जैसे यज्ञ में निवास कर रहे हैं और हमारी पालना बाबा कर रहे हैं। घर में भी ट्रस्टी हो शिव बाबा के भंडारे से खाते हैं। बाबा को सब सच बतलाना पड़े, जैसे कि हम भी अपनी तकदीर ऊंच बनाते जाएंगे। हमारा हर कर्म मेरेपन से मुक्त, तेरे को अर्पित हो, श्रेष्ठ और विकार मुक्त हो जाएगा और हमारी तकदीर बहुत ऊंच बनती जाएगी। बाबा हमारी स्मृतियों को जगाते हुए याद दिला रहे हैं कि बच्चे, असल में तुम निराकारी झाड़ के हो। फील करें, असल में आत्मा परमधाम में निराकारी आत्माओं की झाड़ नुमा झुंड में रहती हूँ। फिर वहां से यहाँ पाठ बजाने आते हो तो तुम माला माल थे। जब शुरू शुरू सृष्टि में आए तो सब साधन भरपूर थे, सृष्टि स्वर्ग थी, फल पाठ सबका अलग अलग था, परंतु 21 जन्म तुम पवित्र रहते थे। फिर आधा कल्प बाद तुमने अपना राज्य भाग्य गंवा दिया। तुम मेरी बहुत पूजा करते थे द्वापर युग में, जब सब दौलत गंवा बैठे, फिर पुनर्जन्म लेते लेते 84 जन्म बाद बिल्कुल अपवित्र बन गए। अब फिर से मैं तुमको ज्ञान देकर पवित्र बनाता हूँ, विश्व का मालिक बनाता हूँ। तुम्हारा सेकंड सेकंड जो पास होता है, सारा ड्रामा बना हुआ है।
इस ड्रामा को सदा बुद्धि में रखो। तो बाबा ने हमें हमारा सारा सृष्टि चक्र का स्वरूप दिखा दिया और अब क्या करना है, इस ड्रामा को बुद्धि में रखकर फिर से उस निराकारी झाड़ की ओर लौटना है। अब बाबा अपना निरहंकारी पना और निष्काम वृत्ति बता रहे हैं। मैं कैसा हूँ? कहते हैं ज्ञान सूर्य प्रगटा, अज्ञान अंधेर विनाश। तो बाबा कहते मैं तुमको पूजनीय बनाता हूँ और अब 21 जन्मों के लिए तुम्हारी झोली भरने आया हूँ। मैं तुम्हारी निष्काम सेवा करता हूँ। मुझे कुछ भी लोभ नहीं है कि पहला नंबर मैं बनूं, क्योंकि बाबा हमें स्वर्ग में भेजते हैं, खुद नहीं आते, कोई पोजीशन नहीं लेते। बाबा तो निराकार निरहंकारी है, कोई अहंकार नहीं है। तुम बच्चों को नमस्ते करते हैं, पहरवाइश भी देखो कितनी साधारण है। शिव बाबा खुद कहते हैं पाँच हजार वर्ष के बाद भारत को फिर से स्वर्ग बनाने के लिए मैंने साधारण बूढ़े तन में प्रवेश किया है। मैं शांति का सागर, सुख का सागर, दुख हरता सुख करता हूँ। मैं ही सतगुरु हूँ जो एक ही बार आकर पुराने को नया बनाता हूँ, सभी की सदगति करता हूँ। तुम बच्चों को सदा नशा रहना चाहिए कि हम बेहद के बाप से राजयोग सीख नर से नारायण विश्व का मालिक बनते हैं। तो ऐसा बाबा जो शांति सुख का सागर, दुख हरता सुख करता है, वही आकर के हमारी सदगति कर रहे हैं। कितने निरहंकारी हैं, कितना साधारण होकर हमें नमस्ते करते हैं। तो ऐसे प्यारे बाबा से हम राजयोग सीख रहे हैं। तो उनके जैसा बनना है तो नर से नारायण बन जाएंगे। फिर आज प्यारे बाबा हमें ज्ञान मार्ग और भक्ति मार्ग का भेद बता रहे हैं।
ज्ञान मार्ग का ये सत्संग और सब सत्संगों से विचित्र है। क्यों? यहाँ सुनाने वाला कौन? स्वयं भगवान जो माता पिता बनकर सामने आए हैं। तो आज बाबा ने मीठे शब्दों में कहा, यहाँ तुम डबल बाप और माँ के सामने बैठे हो। ब्रह्मा बाप, शिव बाप डबल हो गया। माँ भी जगदम्बा माँ सरस्वती और ब्रह्मा भी माँ है। तो यहाँ बेहद का बाप भी है, मम्मा भी है, छोटी मम्मा भी है, इतने संबंध हो जाते हैं। तो ये सब संबंध भी है और पढ़ाई भी है। तो भक्ति मार्ग में तुमको लौकिक और पारलौकिक बाप ही होते हैं। एक शरीर का एक भगवान को याद करते हैं, परंतु इस समय तुमको लौकिक भी है, पारलौकिक भी है, फिर अलौकिक भी है। ब्रह्मा लौकिक से भी वर्षा मिलता है, पारलौकिक से भी वर्षा मिलता है, बाकी ये अलौकिक बाप है वंडरफुल, इनसे कोई वर्षा नहीं मिलता, स्थूल रूप का नहीं मिलता। बाकी तो गुण शक्तियां सबका दर्शन हम उनमें ही करते सीखते हैं। हाँ, इनके द्वारा पारलौकिक शिव बाबा वर्षा देते हैं, इसलिए उस पारलौकिक बाप को सभी बहुत याद करते हैं। लौकिक को भी याद करते हैं क्योंकि अल्पकाल क्षणभंगुर एक जन्म के लिए मिलता है। बाकी इस अलौकिक ब्रह्मा बाप को दुनिया वाले कोई याद नहीं करते हैं भक्ति मार्ग में। ये प्रजापिता ब्रह्मा कोई एक का पिता नहीं है, ये ग्रेट ग्रेट ग्रैंड फादर है। ऐसे न लौकिक को कहेंगे न पारलौकिक को कहेंगे। ब्रह्मा सब वंशावलियों के आदि पिता हैं। अब शिव बाबा हमें याद की विधि समझा रहे हैं। भगवानुवाच, अपने को आत्मा समझ, माम एकम याद करो। तो हम गारंटी करते हैं कि तुम पतित से पावन एवर हेल्दी बन जाएंगे। तो याद के समय ध्यान रखना है कि पहले ठीक से सोल कॉन्शियस होना है, आत्मा रूप के दर्शन करने हैं, फिर बाबा से कनेक्ट होना है, तो ठीक करंट ले सकेंगे।
अभी तुम राजयोगी राज ऋषि हो। योगी पवित्र होते हैं तो आयु भी बड़ी होती है, तो बाप आकर तुम्हारी आयु बड़ी कर देते हैं। इसलिए बाप कहते हैं सबको समझाओ कि आओ हम आपको ऐसी युक्ति बताएं जो कभी बीमार नहीं होना पड़े। तो जितना सोल कॉन्शियस होते जाते हैं उतना देह पर भी उसका पॉजिटिव इफेक्ट आता जाता है और आत्मा निरोगी बनती है तो भविष्य हर जन्म निरोगी काया मिलती है। फिर बाबा हमारे भविष्य सतयुग की महिमा कर रहे हैं कि सतयुग है पुण्य आत्माओं की दुनिया, वहाँ सब भी पवित्र प्रवृत्ति मार्ग वाले थे, गृहस्थ में भी पवित्र रहते थे, राइटियस थे, इसलिए अलग से कोई दान पुण्य आदि करने की दरकार नहीं रहती। वहाँ ये ज्ञान नहीं रहता कि हमने संगम युग पर 21 जन्मों के लिए विरसा लिया है। वहाँ सभी सदा सुखी, हेल्दी वेल्दी रहते हैं। वहाँ आयु बड़ी होती है। नाम ही है अमरपुरी। स्वर्ग की गायें आदि भी बहुत फर्स्ट क्लास होती है। जैसे तुम 100% संपूर्ण, तो गायें भी ऐसी फर्स्ट क्लास होंगी। तो वहाँ सब कुछ परफेक्शन का है, इसलिए न दान पुण्य की ज़रूरत है, ना कोई बीमारी है, हेल्थ बहुत अच्छी रहेगी। अमरपुरी है, जानवर भी बहुत फर्स्ट क्लास होंगे। मन बुद्धि से ऐसे सुंदर स्वर्ग में रमण करते रहें। अब लेते हैं बाबा का आज का वरदान। वरदाता का स्मरण करते हैं। वो सर्वशक्तिमान है, सदगति दाता है, वरदाता है। उनकी दृष्टि में एक दिव्य ऊर्जा है जो मुझ तक पहुंच रही है। ये पवित्र करंट मुझ आत्मा की पवित्रता को जागृत कर रहा है।
बाबा का वरदान मिल रहा है। बच्चे सर्व पदार्थों की आसक्तियों से न्यारे, अनासक्त, प्रकृति जीत भव। सब पदार्थों की आसक्तियों से न्यारे होना ये बहुत महत्वपूर्ण सब्जेक्ट है, क्योंकि अगर कोई भी पदार्थ कर्म इंद्रियों को विचलित करता है, अर्थात आसक्ति का भाव उत्पन्न होता है, तो न्यारे नहीं बन सकेंगे, माइंड अटैच्ड रहेगा। ये इच्छाएं ही आसक्तियों का रूप है। जैसे रस्सी ने बांध लिया हो, ऐसे इच्छाएं बांध लेती हैं। कई कहते हैं इच्छा नहीं है लेकिन अच्छा लगता है, तो ये भी सूक्ष्म आसक्तियां हैं। इसकी महीन रूप से चेकिंग करो कि ये पदार्थ अर्थात अल्पकाल सुख के साधन आकर्षित तो नहीं करते, चाहे खाने के, देखने के, पहनने के और कुछ करने के, ये साधन आकर्षित तो नहीं करते, चेक करना है। ये पदार्थ प्रकृति के साधन है। जब इनसे अनासक्त अर्थात न्यारे बनेंगे तब प्रकृति जीत बनेंगे। तो आज चेक करेंगे और चेंज करेंगे कि इन बंधनों से मुझे मुक्त होकर प्रकृति जीत स्वरूप से रहना है। स्लोगन, मेरे मेरे के झमेलों को छोड़ बेहद में रहो, तब कहेंगे विश्व कल्याणकारी। मेरे को बेहद के मेरे में ले जाना, सब अपने हैं क्योंकि सब कुछ तेरा है। आज की मुरली से हम अभ्यास करेंगे घर गृहस्थ में ट्रस्टी होकर रहने का और बाबा को सब कुछ सच सच बताने का, ये फीलिंग लेने का कि जैसे हमारी पालना यज्ञ से होती है, हम यज्ञवासी हैं और सदा इसी नशे में रहना है कि शांति, सुख, संपत्ति का सागर बाप हमें मिला है।
हमें सब कुछ एक से मिलता है, वही हमें पढ़ा रहे हैं। और अपना अहंकार छोड़ बाप समान निष्काम सेवा करनी है। बाबा जैसा निरहंकारी विनम्र होकर रहना है। बार बार याद करना है, हम असुल निराकारी झाड़ के हैं, यहाँ पार्ट बजाने के लिए आए हैं। नीचे की कोई चीज में मेरी आसक्ति नहीं है। मैं प्रकृति जीत आत्मा बाबा की किरणों में लिपटी जा रही हूँ वापस अपने निराकारी झाड़ की ओर। ओम शांति।